चलो, तो आज का जो टॉपिक है हमारा वो है डिस्काउंट। ओके, तो यहाँ पे भी बच्चों को बहुत सा कंफ्यूजन क्रिएट होता है कि डिस्काउंट की एंट्री कैसे जाती है। तो पहले डिस्काउंट देखो, डिस्काउंट के दो पर्सपेक्टिव है, मतलब आप दो पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्काउंट दे सकते हो, देख सकते हो। तो जो पहला रहता है वो आप, अगर आप डिस्काउंट किसी को दे रहे हो, अगर आपने सामने वाले पर्सन को आपने डिस्काउंट दिया है तो आपके लिए वो एक्सपेंस है, आपके लिए वो लॉस है, ठीक है। अगर सामने वाले पर्सन ने आपको डिस्काउंट दिया, मतलब आपको डिस्काउंट मिल रहा है, you are receiving a discount, then it is a gain for you. आप लोग के लिए क्या हो जाता है, वो गेन हो जाता है, ठीक है। धीरे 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 हम बातें समझते हैं कि डिस्काउंट इतनी सी सिंपल सी बात है सर, फिर लोगों को क्यों डिस्काउंट आता है, डिस्काउंट में कंफ्यूजन क्रिएट होता है, क्योंकि दो तरीके के डिस्काउंट होते हैं। आपके बुक्स में आपको दो तरीके के डिस्काउंट सिखाए जाते हैं, एक जो अकाउंटिंग करते समय बुक होता है और दूसरा अकाउंटिंग करते समय बुक नहीं होता, ठीक है। सो डिस्काउंट की जब बात आती है तो there are two types of discount. एक है आपका ट्रेड, trade discount और सेकंड है आपका Cash Discount. यह है आपका, एक है आपका trade discount और एक है आपका Cash Discount. तो एकदम सिंपल सी बात है, कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं है। मैं आपको एकदम सिंपल से बता दूंगा आपको एक एग्जांपल के थ्रू, ताकि आप लोग को अच्छे से क्लैरिटी आ जाए। तो जो trade discount होता है बेटा गाइस, जो trade discount होता है वो ट्रांजैक्शन करते समय, किसके समय, ट्रांजैक्शन जब प्लेस करता है, ट्रांजैक्शन जब होता है तब आपको trade discount दिया जाता है। और Cash Discount कब होता है सर, पेमेंट करते समय। कभी पेमेंट करते समय जब आप बुक करते हो तो आप क्या बुक करते हो, हम Cash Discount बुक करते हैं, ठीक है। I hope कि इतना क्लियर हो गया आप लोगों को, ठीक है। तो अभी हम लोग एक एग्जाम्पल को देखेंगे, एक एग्जाम्पल से हम लोग समझने का ट्राई करेंगे कि trade discount और Cash Discount प्लेस कब करता है। तुम जो दो पर्सन है, ठीक है, दो पर्सन है, आ, चलो दो पर्सन है, दोनों का अपना अपना इंडिविजुअल बिजनेस है। इनका वुड का बिजनेस है और इनका फर्नीचर का बिजनेस है, ठीक है। पर्सन एक्स है, ये एक्स है और ये वाई है। तो इन एक्स वालों का क्या है, वुड का है, और वाई वालों का क्या है, फर्नीचर का है, ठीक है। तो ये वाई वाले फर्नीचर बना के बेचते हैं और ये एक्स वाले क्या करते हैं, वो वुड लाने का काम करते हैं। चलो ठीक है।
तो फर्नीचर वाले भैया जो वाई वाले भैया थे वो गए वुड वाले भैया के पास, एक्स वाले भैया के पास। तो उन्होंने बोला कि भाई हमें वुड परचेस करना है। तो एक्स वाले भैया ने वैरायटीज ऑफ वुड बताए उन्हें और उन्होंने उनको कॉस्टिंग दी वन लाख रुपीज़ की। कितने की कॉस्टिंग दी? वन लाख। आपको जितना फर्नीचर वाले भैया को रिक्वायरमेंट था उतनी रिक्वायरमेंट उनको कितने में गिर रही थी? वन लाख में गिर रही थी। तो वाई वाले भैया बोले कि सर जी ज़रा देखिए, हाँ, ये जो डिस ये जो एक लाख का जो माल है थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, कुछ डिस्काउंट डिस्काउंट दे दीजिए हमें, हम एक लाख का माल परचेस कर रहे हैं तो कुछ तो डिस्काउंट दे दीजिए आपसे। तो एक्स वाले भैया ने बोला चलो ठीक है, आप एक लाख का माल परचेस कर रहे हो तो हम इसके ऊपर आपको फाइव परसेंट डिस्काउंट देते हैं। मतलब अभी तक ट्रांजेक्शन हुआ नहीं है गाइस, अभी सिर्फ बातें चल रही है, ठीक है। आप ये पॉइंट को समझो, अभी तक ट्रांजेक्शन नहीं हुआ, अभी सिर्फ इन्होंने क्या देखा है, इन्होंने माल देखा है एक लाख का और ये एक लाख का माल खरीदना चाहते हैं, लेकिन अभी तक खरीदने का डिसीजन नहीं लिया। उन्होंने क्या एक रिक्वायरमेंट रखी है कि सर जी हमें एक डिस्काउंट दीजिए, हमें क्या दीजिए, एक थोड़ा सा डिस्काउंट दे दीजिए। तो एक्स ने एक्सेप्ट कर लिया। एक्स वाले भैया ने क्या बोला, अच्छा ठीक है चलो आप डिस्काउंट मांग रहे हो तो हम आपको डिस्काउंट देने के लिए रेडी है, ठीक है। तो डिस्काउंट देने के लिए आप रेडी हो तो कितना डिस्काउंट देने बोला उन्होंने, फाइव परसेंट का डिस्काउंट बोला, ठीक है। क्या बोला मैंने, फाइव परसेंट का डिस्काउंट। तो अभी ट्रांजेक्शन कितने का हुआ, अभी देखो फाइव परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हैं तो ट्रांजेक्शन हो गया आपका डायरेक्टली। इसमें से आप अगर फाइव परसेंट माइनस कर दोगे तो फाइव परसेंट आता है फाइव थाउजेंड, माइनस कर दोगे तो आपकी वैल्यू बचेगी सिर्फ नाइन्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। क्या हो जाएगा, नाइन्टी फाइव थाउजेंड की एंट्री हो जाएगी। अभी यहाँ पे अच्छे से समझना बात, ये पूरा केस स्टडी आप अगर समझ जाओगे ना तो आपको Trade discount और Cash Discount में दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। आगे बढ़ते, फिर उन्होंने क्या बोला कि सर नाइन्टी फाइव थाउजेंड का हम लोग आपको देने के लिए रेडी है। तो चलो वाई वाले भैया भी खुश हो गए कि डिस्काउंट मिल गया, एक लाख के ऊपर पाँच टका का डिस्काउंट मिला तो हम लोग नाइन्टी फाइव थाउजेंड में परचेस करने के लिए रेडी है, ठीक है। तो अभी ट्रांजेक्शन कितने का, अभी यहाँ पे डिस्काउंट मिला है ना फाइव परसेंट का, तो ये जो डिस्काउंट आपको फाइव परसेंट का मिला है इसको हम लोग बोलते हैं Trade discount. इसे हमें क्या बोलेंगे, Trade discount. कि ट्रांजेक्शन करते समय जो डिस्काउंट दिया जाता है, ठीक है, ट्रांजेक्शन करते समय जो डिस्काउंट दिया जाता है वो क्या होता है, Trade discount होता है। अभी पेमेंट की बात नहीं चल रही है, अभी सिर्फ खरीदने परचेस की, मतलब ये ये उधारी वाला चल रहा है, ये क्या चल रहा है, क्रेडिट वाला चल रहा है। कौन सा वाला चल रहा है सर, क्रेडिट वाला परचेस सेल चल रहा है। तो चलो क्रेडिट वाले परचेस सेल की बात चल रही है, तो इन्होंने डिसाइड कर लिया, वो एक्स वाले भैया ने जो वुड बेच रहे उन्होंने बोल दिया अच्छा ठीक है चलो हम आपको नाइन्टी फाइव थाउजेंड में बेचने के लिए रेडी है। और वाई वाले भैया ने भी एक्सेप्ट कर लिया कि बाबा फर्नीचर वाले भैया ने कि हम भी नाइन्टी फाइव थाउजेंड में परचेस करने के लिए रेडी है। तो चलो परचेस हो गया, सेल्स हो गया। तो अभी एंट्रीज एंट्रीज पास करनी पड़ेगी। तो चलो इधर मैं बाइफर्केशन बनाता हूँ ताकि आपको फटाक से Cash Discount भी इसी में एक्सप्लेन कर दूंगा मैं। तो चलो इन द बुक्स ऑफ।
books of mister mister X, और यहाँ पे आ जाएगा in the books of mister Y, mister Y. चलो अभी मिस्टर एक्स ने क्या किया है, सो मिस्टर एक्स ने सेल्स किया है, बट अब ऐसे ना वुड वाले भैया ने फर्नीचर वाले भैया को सेल किया है। तो जब आप सेल कर रहे हो सामने वाले पर्सन को और उन्होंने अभी तक पेमेंट की बातें नहीं हुई है, पेमेंट की नहीं, सिर्फ परचेस सेल की बातें चल रही है, तो एंट्री क्या आएगी? तो सर अभी सेल हो रहा है तो एक तो सेल हो जाएगा आपका, टू सेल्स होगा, ये तो कंफर्म है, और सामने वाले पर्सन को कर रहे हो ना तो यहाँ पे आ जाएगा उसका नाम आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे डेटर्स नहीं, यहाँ पे नाम दिया है मिस्टर वाई, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा मिस्टर वाइज अकाउंट। अमाउंट कितनी आ जाएगी यहाँ पे 95,000 और 95,000। सेम वे मिस्टर वाई ने क्या किया है, मिस्टर वाई ने सर परचेस किया है, तो यहाँ पे परचेस की एंट्री आएगी, तो परचेस, परचेस हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा टू मिस्टर एक्स। तो यहाँ पे मिस्टर एक्स क्रेडिटर है और मिस्टर वाई डेटर है, हमेशा याद रखना। अगर आप लोगों ने अभी तक डेटर्स और क्रेडिटर्स के वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज मेरे चैनल पे जाके वो वीडियो देख लीजिए, ताकि आपको डेटर्स और क्रेडिटर्स में क्लैरिटी आ जाए, ठीक है। तो चलो यहाँ पे भी अमाउंट कितनी आएगी 95,000 की। यहाँ पे बातें क्लियर है। तो देखो यहाँ पे एंट्री Trade discount जब आपने किया, ट्रांजैक्शन कितने का हुआ था, सिर्फ ट्रांजैक्शन 95,000 का हुआ, उसके पहले ट्रांजैक्शन होने से पहले आपको डिस्काउंट जो मिला जाता है उसे हम लोग बोलते हैं Trade discount. तो ट्रांजैक्शन के समय हो रहा था ना वो, तो यहाँ पे जो Trade discount होता है उसको हम लोग record, we don't record, we don't record. तो Trade discount जो होता है वो रिकॉर्ड किया नहीं जाता, जितने फाइनल अमाउंट पे जो ट्रांजैक्शन फाइनल हो रहा है वही अमाउंट को हम लोग क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। तो यहाँ पे एंट्री क्या आ गई आपकी, mister Y account to, to sales account 95,000, 95,000, purchase to mister X account 95,000, 95,000। चलो फिर अभी सेल्स हो गया, सेल होने के बाद क्या होगा, अभी एक पर्टिकुलर टाइम आ जाएगा, मिस्टर वाई पेमेंट करने जाएँगे। तो मिस्टर वाई पेमेंट करने गए तो मिस्टर वाई हमारे थोड़े गरीब थे तो उन्होंने और डिस्काउंट मांगा। तो मिस्टर एक्स को बोला कि सर जी, अ, मैं 100% पेमेंट करने के लिए रेडी हूँ आपका। तो मिस्टर वाई बोल रहे हैं, ये मिस्टर वाई मिस्टर एक्स को बोल रहे हैं कि सर जी मैं 100% पेमेंट करने के लिए आपका रेडी हूँ, बस मेरी एक सी, एक छोटी सी रिक्वायरमेंट है, आप थोड़ा और डिस्काउंट दे दोगे ना तो मजा आ जाएगा, मैं आपको 100% पेमेंट करता हूँ। तो मिस्टर एक्स ने क्या बोला, अच्छा ठीक है चलो आप 100% पेमेंट कर रहे हो तो मैं आपको और 3000 रुपीज का क्या देता हूँ, Cash Discount देता हूँ। और मैंने अभी क्या दिया आपको 3000 रुपीज का।
Cash Discount. आप मुझे हंड्रेड परसेंट पेमेंट कर रहे हो ना, इसके लिए मैं आपको क्या दे रहा हूँ, थ्री थाउजेंड का Cash Discount दे रहा हूँ। तो मिस्टर वाई चलो एक्सेप्ट हो गए, चलो ठीक है। अभी आपको हमेशा पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है कि सर ये जो Cash Discount है किसके लिए गेन है और किसके लिए लॉस है। तो आप दो मिनट एक दो सेकंड सोचो कि किसके लिए गेन होगा और किसके लिए लॉस होगा, ठीक है। ओके, आई होप आप लोगों ने सोच लिया रहेगा कि सर किसके लिए लॉस रहेगा। सर मिस्टर एक्स के लिए लॉस है वो, क्यों? क्योंकि वो डिस्काउंट दे रहा है सामने वाले को, उसके पास ऑप्शन था कि वो पूरा नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज उससे ले ले, लेकिन उसने क्या किया, एडिशनल थ्री थाउजेंड का डिस्काउंट दिया, तो उसने अपने लिए क्या कर लिया, लॉस लॉस बियर किया, राइट। जो डिस्काउंट अलाउ करता है वो लॉस पे रहता है, और जो डिस्काउंट गेन करता है मतलब जो डिस्काउंट रिसीव करता है उसको क्या होता है, गेन होता है। यहाँ तक बातें क्लियर है। तो यहाँ पे क्या आ गया, in the books of mister X, जो आप परचेस कर रहा है, जो, जो सॉरी जो सेल कर रहा है उसको क्या हो गया सर, उसने डिस्काउंट सामने वाले को दिया है तो उसको क्या हुआ है, लॉस हुआ है। तो जब उसको लॉस हुआ है तो वो कहाँ पे बुक होगा, वो डेबिट में बुक होगा, क्योंकि मैंने आपको याद है फर्स्ट लेक्चर में ही मैंने आपको पढ़ा है, यूएस अकाउंटिंग रूल में मैंने बताया था, अगर कोई भी एक्सपेंस और लॉसेस होगा तो हम लोग उसको क्या देंगे, डेबिट इफेक्ट देंगे। तो यहाँ पे एंट्री क्या आ जाएगी आपकी, तो अब यहाँ पे पेमेंट की एंट्री चल रही है ना, तो ये तो सेल की एंट्री थी और ये परचेस की एंट्री थी, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हम लोग कैश की एंट्री मार रहे हैं कि Cash Discount की एंट्री आ जाएगी। तो अभी क्या हो जाएगा, यहाँ पे मर्ज एंट्री होती है, ठीक है। तो मर्ज एंट्री कैसी होती है, देखो सबसे पहले तो क्या हो रहा है सर, मिस्टर एक्स का बैलेंस बढ़ रहा है, कैश बैलेंस बढ़ेगा, क्यों? क्योंकि सर पैसा आएगा, ठीक है। पैसा कितना आएगा सर, नाइन्टी फाइव थाउजेंड का ट्रांजेक्शन हुआ था, Cash Discount थ्री थाउजेंड का मिला है, तो मिस्टर एक्स के बैंक में या फिर कैश में कितना पैसा आएगा सर, नाइन्टी फाइव थाउजेंड का आएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा कैश और बैंक, डजेंट मैटर, कोई भी रहने दो, कहाँ पे भी इफेक्ट गिरने दो, कैश में पैसा आने दो या बैंक में पैसा आने दो, सेम ही इफेक्ट गिरेगा। तो अमाउंट कितने, डेबिट टू, एक सेकंड, यहाँ पे टू नहीं आएगा डायरेक्ट सर। अभी डेबिट इफेक्ट गिरा एक, अमाउंट कितनी आई नाइन्टी टू के, यानी कि ninety two thousand, ninety two thousand की एंट्री आ गई सर। अभी यहाँ पे डिस्काउंट भी आ जाएगा, क्यों सर डिस्काउंट का भी डेबिट इफेक्ट गिरेगा, क्यों सर? क्योंकि सर डिस्काउंट हमारे लिए लॉस है ना मिस्टर एक्स के लिए, क्योंकि उसने सामने वाले को डिस्काउंट दिया है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी के हो जाएगा। और यहाँ पे जो उसके डेटर्स उसने बढ़ा के रखे थे मिस्टर वाई अकाउंट, वो तो सारे क्लियर हो जाएंगे अभी, तो उसको अभी डेटर्स कम होंगे ना यहाँ पे, तो जब डेटर्स कम होंगे आपके तो हम लोग उसको क्या इफेक्ट देंगे, क्रेडिट इफेक्ट देंगे। तो मिस्टर वाई अकाउंट कितना आएगा, नाइन्टी फाइव के। आई होप आपको ये क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे अभी पेमेंट की बातें चल रही है, तो मिस्टर वाई का बैलेंस, बैंक बैलेंस कम हुआ रहेगा कि बढ़ गया रहेगा? तो ninety five, ninety two thousand payment किया है उसने मिस्टर एक्स को, इसका मतलब उसका बैलेंस बट वैसे कम ही हुआ रहेगा, और डिस्काउंट मिला है, डिस्काउंट मिला है उसको, मतलब उसके लिए गेन है, तो उसका क्रेडिट इफेक्ट गिरेगा, कैश का भी क्रेडिट इफेक्ट गिरेगा और डिस्काउंट का भी क्या गिरेगा, क्रेडिट इफेक्ट गिरेगा। तो डेबिट में क्या जाएगा सर, उसके जो क्रेडिटर्स थे 95,000 के मिस्टर एक्स के, वो क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो क्रेडिटर्स कम हो रहे हैं यानी कि आपकी लायबिलिटी कम हो रही है, तो लायबिलिटी कम हो रही है तो उसको आप डेबिट इफेक्ट दो। तो यहाँ पे चले जाएगा आपका mister X account debit to cash, payment की, यहाँ पे अमाउंट कितना है कि 95 के, 95 के मतलब 95,000। यहाँ पे कैश में पेमेंट किए तो कितने की पेमेंट किए, 92,000 की पेमेंट किए उन्होंने, 92 के। और यहाँ पे टू डिस्काउंट, डिस्काउंट कितने का दिया सर हम लोग को, डिस्काउंट गेन कितने का हुआ, 3,000 का सर डिस्काउंट भी मिला। तो देखो यहाँ पे डिस्काउंट गेन है, तो क्या बातें हुई कि सर जब आप पेमेंट करते, जब आप Cash Discount मिलता है आपको या फिर Cash Discount किसी को तो देते हो, तो we have to, we have to record them, we have to record it, आपको वो डिस्काउंट रिकॉर्ड करना पड़ता है। I hope आपको ये क्लियर है। तो trade discount जो रहता है वो रिकॉर्ड नहीं करना पड़ता, Cash Discount भी जो रहता है वो रिकॉर्ड, रिकॉर्ड करना पड़ता है। तो डिस्काउंट समझ में आ गया रहेगा कि आपको क्या होता है। अगर फिर भी आप लोगों को कुछ डाउट है या सारे नोट्स आप बना लो, एक केस स्टडी चाहिए रहेगी तो आप केस स्टडी भी बुक में बना लेना रफ में, ताकि आपको समझने में आइडिया आ जाए। क्लियर है? अगर इसके बाद भी अगर कुछ छूट जाता है, आपको कोई डाउट रहता है तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हो। तो ये था आज का हमारा lecture trade discount and, uh, Cash Discount. ठीक है, अ, वीडियो अच्छी लगी रहेगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्रा-, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और कोई भी डाउट रहेगा या फिर कोई अदर दूसरे टॉपिक से, ये ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आपको यही टॉपिक के रिलेटेड डाउट रहेगा, लेकिन आपको ये टॉपिक छोड़ के अगर कोई डाउट रहेगा तो आप मुझे बिंदास, अ, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या फिर मुझे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। हमारे सोशल मीडिया के सारे लिंक्स चैनल में दिए गए। Thank you so much.